हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि देखिए, मैं कोई प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ। मैंने ये चैनल जस्ट इसीलिए ओपन किया है ताकि मेरे जो एक्सपीरियंस है, जो चीज़ें मैं यूज़ करती हूँ, जिसके बारे में मुझे लोगों को बताना चाहिए, तो इसलिए मैंने यूट्यूब चैनल जो है तो ओपन किया है। अगर मुझसे कोई गलती हो जाती है बात करने में तो प्लीज़ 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 मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Rabenda Whitening Body Lotion के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मैंने क्यों ख़रीदा। तो देखिए, स्किन वाइटनिंग की जो चीज़ें होती है वो मुझे बहुत अच्छी लगती है यूज़ करने में, सो इसलिए मैंने इसे बाय किया। कहाँ से बाय किया? मैंने इसे शॉपी ऐप से बाय किया है और मैंने बाय किया है सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी फोर रुपीज़ में इसे बाय किया है। जी हाँ, नाइन्टी फोर रुपीज़ में बाय किया है। ये आपको मिल जाएगा शॉपी, शॉपसी या फिर फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, ये कहीं पर भी आपको इजीली मिल जाएगा। मीशो पर भी आपको ये मिल जाएगा। अगर आप इसके रिव्यू जो है तो देखोगे तो बहुत अच्छे रिव्यू है, फोर स्टार फाइव स्टार इसको मिले हैं। सो मैंने सोचा कि चलो बाय करके इसे देखते हैं, सो इसलिए मैंने इसे बाय किया है, नाइन्टी फोर रुपीज़ में बाय किया है। तो देखिए, ये है वाइटनिंग के लिए, मतलब ऐसा बॉडी लोशन जिसे यूज़ करने के बाद आपकी जो स्किन है तो अच्छे से ग्लो करेंगी, थोड़ा सा टोन जो है तो वो बदल जाएगा, यानी कि जो सावली स्किन है तो वो थोड़ा सा वाइटनिंग उसमें आ जाएगा। तो इसलिए इसे मैंने बाय किया है। यहाँ पर अगर आप प्राइस देखोगे तो फोर नाइन नाइन रुपीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है सौ ग्राम का। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारा कुछ लिखा हुआ है। मैं पढ़ने में टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करने वाली हूँ, मैं सीधा पॉइंट पे आऊँगी कि भाई इसने वर्क किया या नहीं। हालांकि रिव्यू देखे तो बहुत अच्छे रिव्यू है, फोर स्टार फाइव स्टार दिए गए हैं। मैंने इसे बाय कर लिया, लेकिन मैं मेरी बात करूँ तो देखिए, वाइटनिंग के लिए ये ऐसा कुछ खास नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैंने इसको एक हफ्ते से यूज़ किया, दो हफ्ते से यूज़ किया और स्किन जो है तो वो वाइट हो गई, यानी कि जो स्किन की टैनिंग वगैरह की प्रॉब्लम है तो वो दूर हो गई, तो नहीं। सिर्फ एक सिंपल सा बॉडी लोशन है, बाकी कुछ नहीं। हाँ, इसकी एक बात जो है तो वो मुझे अच्छी लगी कि स्टिकी नहीं है, यानी कि जो बाकी के बॉडी लोशंस होते हैं जिसे लगाने के बाद स्किन जो है ऐसे ऑयली ऑयली हो जाती है, तो ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सो समर के दिनों में ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। लेकिन हाँ, जो यहाँ पर दिया गया है वाइटनिंग वगैरह, तो नहीं, वाइटनिंग वगैरह ऐसा कुछ करता नहीं है। जैसे एल ग्लूटाथियोन के जो प्रोडक्ट्स होते हैं, सोप्स होते हैं, कैप्सूल्स होते हैं, तो इसने ऐसा कोई ऐसा खास वर्क नहीं किया। एक सिंपल सा बॉडी लोशन मुझे लगा। Body lotion as a body lotion ठीक है, लेकिन स्किन वाइटनिंग या फिर वाइटनिंग के लिए ऐसा कुछ खास मुझे नहीं लगा। सो, आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.